नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल एक्चुअल लर्निंग में। दोस्तों, मैं आज आपके लिए यूपी टेट एग्ज़ाम 2022 से संबंधित एक बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ। अपडेट है यूपी टेट admit card से संबंधित अपडेट है दोस्तों। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आगे महत्वपूर्ण जानकारी बताऊं उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और दूसरों तक भी शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यूपी टेट admit card जो है वो आज जारी किया जाएगा। आप सभी का admit card आज जारी करने की जो टेंटेटिव डेट है उसमें जारी कर दिया जाएगा। अगर जो किसी कारणवश लेट होता है तो अब से लेकर के जिस समय आप वीडियो देख रहे हैं, मतलब जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ वहाँ से लेकर के 24 घंटे के अंदर आपका 100 परसेंट admit card दोस्तों जारी हो जाना है। परीक्षा केंद्रों की सूची बना ली गई है और अब कोई भी कंफ्यूजन नहीं है कि एग्ज़ाम नहीं होगा। ये मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम 101 परसेंट होगा, क्योंकि एक बार एक बार सरकार से गलती हो चुकी है, सुरक्षा में चूक के कारण परीक्षा एक बार रद्द हो चुकी है। तो अब जो तेईस जनवरी को एग्ज़ाम है ना, तेईस जनवरी को आपका यूपी टेट का एग्ज़ाम है, वो हर हालत में पूरी कराई जाएगी, क्योंकि भारतीय युवा बहुत ज़्यादा परेशान है बेरोज़गारी से और उसकी वजह से बहुत जल्दी ही admit card जारी किया जाएगा, जिससे कि सत्रह हज़ार वैकेंसी जो कि आनी है, जो कि घोषणा की गई थी, वो भी आप आ जाएं, क्योंकि अभी तो आचार संहिता के कारण सभी कार्य रोक दिए गए हैं, लेकिन जो ये सत्रह हज़ार वैकेंसी हैं इनको भी जारी किया जा सकता है, क्योंकि बताया जाता है कि जो आचार संहिता कोड ऑफ कंडक्ट होता है उसमें कोई नई घोषणा नहीं की जाती है। अगर जो गवर्नमेंट ने इसकी प्रक्रिया वहाँ पे जो ऑफिशियल तौर पे शुरू कर दी होगी, ऑफिशियल तौर पे शुरू कर दी होगी, क्योंकि इन्होंने घोषणा तो कर ही दी थी और अंदर प्रक्रिया शुरू हो गई होगी, तो मान के चलो यूपी टेट के एग्ज़ाम के जस्ट बाद आपका ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। ये संभावनाएं बहुत कम है, लेकिन ऐसा संभव है। ठीक है दोस्तों, तो आपको वीडियो ये जानकारी कैसी लगी आप सब कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और तब वीडियो को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ दोस्तों, आज युवा दिवस है, आप सभी का राष्ट्रीय युवा दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप सब उन्नति करते रहें, प्रगति के पथ पे बढ़ते रहें, जागो उठो रुको नहीं जब तक कि मंजिल ना मिले। बहुत बहुत धन्यवाद।